एक दिन शर्मिष्ठा बगीचे में घूम रही थी तो अचानक राजा ययात उसके सामने उपस्थित हो गए। विधि का विधान कहे या श्राप का असर राजा ययात शर्मिष्ठा की सुंदरता पर मोहित हो गए। शर्मिष्ठा भी ययात के यौवन पर मोहित हो गई। शर्मिष्ठा ने ययात के समक्ष विवाह की इच्छा प्रकट की, परंतु यायत ये बात जनता था। यदि शुक्राचार्य को इस बात का ज्ञात हुआ तो वह क्रोधित हो जाएंगे। उसने विवाह के लिए मना कर दिया। फिर शर्मिष्ठा ने कहा कि यदि राजकुमार और राजकुमारी दोनों विवाह करना चाहते हो तो यह किस भी तरह गलत नहीं होता। ययात के पास शर्मिष्ठा के इस प्रश्न का कोई उत्तर नहीं था और उसने शर्मिष्ठा से विवाह कर लिया। कुछ समय तक तो देवयानी को इनके विवाह के विषय में ज्ञात नहीं था, परंतु विवाह के पश्चात देवयानी के दो पुत्र हुए, यज्ञ और तुर्वास्तु। फिर शर्मिष्ठा ने भी तीन पुत्रों को जन्म दिया, पुर, अन्न और ध्रुवयुक्त। देवयानी को जब पता चला कि शर्मिष्ठा के पुत्रों के पिता ययात हैं, तो यह बात उसने अपने पिता शुक्राचार्य को बताई। शुक्राचार्य ने क्रोध में राजा ययात को श्राप दे दिया कि वह तुरंत एक वृद्ध व्यक्ति बन जाए। अपने पति के ये दशा देवयानी से देखा नहीं गया तो उसने अपने पिता से निवेदन किया कि वह राजा ययात को श्राप मुक्त कर दे। शुक्राचार्य ने कहा कि वह श्राप वापस तो नहीं ले सकते, परंतु यदि यायत का कोई पुत्र उन्हें अपना यौवन दे दे तो वह अवश्य ठीक हो जाएंगे। यह सुनकर राजा ययात अपने सबसे श्रेष्ठ पुत्र के पास पहुंचे और उसके सामने अपनी इच्छा प्रकट की, परंतु उसने मना कर दिया। उसके पश्चात वह अपने छोटे पुत्र के समीप पहुंचे, परंतु उसने भी मना कर दिया। तत्पश्चात वह अपने सबसे छोटे पुत्र के पास गए। ध्रुवयुक्त ने उनकी बात मान ली और उन्हें अपना यौवन दे दिया। राजा ययात फिर से अपने यौवन अवस्था में आ गए। उन्होंने कई वर्षों तक अपने राज्य पर राज किया। इसी प्रकार की पौराणिक कथा कहानी को सुनने के लिए हमारे चैनल Bhakti Katha Kahania को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।